तो इस card trick को करने के लिए यहाँ पे मेरे पास टोटल एट कार्ड्स है, जिनमें से मैं स्पेक्टेटर को बोलूँगा कोई भी एक कार्ड चूज करने। लेट से वो चूज करता है टेन ऑफ डायमंड्स, ठीक है। तो अभी इसको हम लोग साइड में रख देते हैं। अभी क्या होगा अगर मैं बोलूँ कि मुझे पहले से पता था कि स्पेक्टेटर जो है वो टेन ऑफ डायमंड्स ही चूज करने वाला है, तो आप एक चीज़ नोटिस करो, यहाँ पे जो कार्ड्स है मेरे पास ये सारे ब्लू बैक के हैं, ठीक है। सारे कार्ड्स यहाँ पे ब्लू है, बट जो कार्ड स्पेक्टेटर ने चूज किया था द टेन ऑफ डायमंड्स, ये एक लौता कार्ड है जो कि है रेड। तो यही है BRAINWAVE CARD TRICK. चलिए देखते हैं इसको करते कैसे है। ऑल राइट, तो आज इस वीडियो में हम लोग BRAINWAVE CARD TRICK सीखने वाला है। अब इस card trick में क्या होता है कि इस card trick में आप टोटल एट कार्ड्स शो करते हो स्पेक्टेटर को, एंड फिर उनमें से एक कार्ड वो चूज करता है, और जो कार्ड उसने चूज किया वो कार्ड डिफरेंट कलर का होता है, ठीक है, जैसा कि आपने परफॉर्मेंस में देखा। तो ट्रिक को करने के लिए आपको दो डेक चाहिए होगा। यहाँ पे मेरे पास एक रेड डेक है, एक ब्लू डेक है। आप क्या करोगे, जो ब्लू डेक है उसमें से कोई भी रैंडम चार कार्ड्स आप निकाल के रखोगे। मैं इन चार कार्ड्स का यूज करता हूँ, एंड साथ ही साथ जो रेड डेक है उसमें से भी आप चार कार्ड निकाल के रखोगे। जस्ट मेक श्योर करना कि इनमें से कोई कार्ड ना हो, ठीक है, वरना डुप्लीकेट आ जाएगा। तो लेट से मैं ये six of diamond three of spade का यूज़ करता हूँ, और फिर let's use nine of hearts and jack of diamond, ठीक है। जस्ट मेक श्योर करना कि डुप्लीकेट्स ना आ जाए। एंड यहाँ पे चार मेरे पास जो है ब्लू कार्ड है और यहाँ पे चार रेड कार्ड है, ठीक है, डुप्लीकेट नहीं है कोई भी। तो ट्रिक हम स्टार्ट कर सकते हैं। ट्रिक को करने के लिए पहले आपको red blue red blue order में रखना होगा चार कार्ड। तो यहाँ पे चार ब्लू है, चार रेड है। आप एक रेड रखोगे, फिर ब्लू, फिर रेड, फिर ब्लू, फिर रेड, फिर ब्लू, फिर रेड, फिर ब्लू, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अरेंज करना है कार्ड्स को। एंड या तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो red blue red blue red blue red blue है, ठीक है। टोटल एट कार्ड्स है। इन सारे डेक को मैं अभी साइड में रख देता हूँ। एंड अभी आप क्या करोगे, अभी आप ये कार्ड्स शो कर सकते हो। अगर आप चाहो तो आप ऐसे कट कर सकते हो, ठीक है, मतलब सिंगल कट, मल्टीपल नहीं। ऐसे आप ब्रेक करो एंड आप कट कर सकते हो, ऐसे आप मिक्स कर सकते हो कार्ड्स को। इसके बाद आप स्पेक्टेटर को बोलोगे यहाँ पे मेरे पास कुछ कार्ड्स है, एट नहीं बोलना है आपको, ठीक है, आप बस बोलोगे कि कुछ ही कार्ड्स है, इनमें से आपको कोई भी एक कार्ड चूज करना है, ठीक है। तो नो मैटर वो कोई भी कार्ड चूज करे, लेट से वो चूज करता है नाइन ऑफ हार्ट्स, जो भी कार्ड वो चूज करेगा आपको क्या करना है, एग्जैक्ट उस पॉइंट पे कट करके जो बाकी के कार्ड्स है उसको ऊपर रख देना है, ठीक है। तो अभी उसने नाइन बोला था तो मैंने नाइन को कट करके ऊपर रख दिया। एंड इसके बाद आप क्या करोगे, जो नाइन है उसको आप साइड में रख दोगे, मतलब उसका जो सिलेक्शन होगा उसको आप साइड में रख दोगे। एंड फिर आप शो करोगे इन कार्ड्स को। अभी बेसिकली क्या होगा कि मैं जो मूव करता हूँ वो आप देख लो, नाइन को मैंने यहाँ पे रख दिया। अब ये जो टॉप कार्ड होगा इसका जो बैक डिजाइन होगा यहाँ पे ब्लू है, तो आपको बाकी कार्ड्स भी ब्लू ही दिखाना है। दिखाने का टेक्निक काफी सिंपल है, आपको ऊपर का कार्ड लेना है, फ्लिप करना है, ठीक है, और बताना है कि यहाँ पे सारे कार्ड्स ब्लू है तो आप ऐसे फ्लिप करोगे एंड फिर वापस आके ये जो कार्ड है इसको आपको टेबल पे रखना है और उसके ऊपर ये ब्लू कार्ड। फिर आप नेक्स्ट कार्ड को लोगे, फिर से आप ऐसे फ्लिप करोगे, फिर इस कार्ड को टेबल पे रखोगे और फिर इसके ऊपर ये कार्ड, ठीक है। तो ऐसे ही करके आपको करते जाना है एंड एंड में जो कार्ड बचेगा वो भी ब्लू होगा। तो बेसिकली मैं एक ही सिंगल कार्ड का बैक डिजाइन बार बार रिपीट करता हूँ और स्पेक्टेटर को लगता है कि ये सारे कार्ड्स ब्लू है, ठीक है। तो एक इल्यूजन क्रिएट होता है एंड फाइनली आप एंड में बताओगे कि ये जो कार्ड है ये है रेड। ऑलराइट, तो ये है ब्रेन वेव card trick. एक बार फिर से कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये रेड ब्लू ऑर्डर में पहले मैं अरेंज कर दूँ, blue red blue red blue red blue red. Okay, spectator एक कार्ड चूज करता है, let's say four of clubs, उस कार्ड को हम लोग कट करके ऊपर ले आएंगे एंड फिर four of four of clubs को साइड में रखेंगे। एंड इस बार जो टॉप कार्ड है वो रेड है, तो अभी हमें सब कुछ रेड ही शो करना है। तो आप ऐसे शो करोगे, ये जो कार्ड है इसको रखोगे रेड, फिर रेड, वहां पे थोड़ा सा फ्लैश हो गया तो ध्यान से करना है, ठीक है, एंड फिर रेड एंड फाइनली रेड, ठीक है। एंड ये जो कार्ड है ये है ब्लू कार्ड। तो ऐसे ही करके आप जो इस ट्रिक को परफॉर्म कर सकते हो। अब ये जो ट्रिक है ये थोड़ा बिगिनर लेवल का है, तो लेट्स से अगर आप कोई हेकलर के लिए परफॉर्म कर रहे हो, ठीक है, थोड़ा होता है ना वो टाइप के लोग जो ऐसे चेक वेक करते हैं, तो आप ये ट्रिक मत परफॉर्म करो उनके लिए। एकदम सिंपल अगर कोई आपका स्पेक्टेटर है तो उनके लिए आप परफॉर्म कर सकते हो, काफी मजेदार ट्रिक है और काफी जल्दी भी हो जाता है। तो या इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि वो जो शो वाला जैसा मैं जब दिखा रहा था आपको तो थोड़ा सा फ्लैश हो गया, उस चीज को अवॉइड करने के लिए आप अच्छे से प्रैक्टिस करके परफॉर्म करना। एंड बाकी एकदम बेसिक नॉर्मल ट्रिक है एंड चेक नहीं कर सकता है स्पेक्टेटर कार्ड्स को, तो इसीलिए मैंने मना किया, हेकलर वगैरह हो तो उनको आप मत दिखाना। बाकी ट्रिक अच्छा है, परफॉर्म करना। एंड या दैट्स इट. अगर आपको ट्रिक पसंद आया होगा तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर देना, चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। अभी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you for watching.